Hi, this is Dhruv from Indian LifeHacker और आज हम बात करेंगे Li-Fi के बारे में। सो, Li-Fi का फुल फॉर्म होता है लाइफ फिडेलिटी। सो साउंड करता है कुछ वाईफाई के जैसे और काम भी कुछ वैसा ही करता है। जैसे वाईफाई में हम डेटा ट्रांसमिट करते हैं रेडियो सिग्नल्स के जरिए टू पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज़ या तो फिर फाइव पॉइंट एट गीगाहर्ट्ज़ पे। सो, यहाँ पर जो डेटा ट्रांसमिट होता है वो लाइट्स के जरिए होता है। सो बेनिफिट क्या हो गया Li-Fi के? सो Li-Fi जो है वो लाइट से चलता है। सो लाइट्स की स्पीड तो बहुत ज़्यादा है, सो उसी स्पीड का फ़ायदा उठा के हम बहुत ही फास्ट डेटा ट्रांसमिट कर सकते हैं। सो, इसकी स्पीड जो होती है वो हंड्रेड G B P S से टू फोर्टी G B P S तक की हो सकती है, जो कि वाईफाई से बहुत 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 ज़्यादा फास्ट है। दूसरी चीज़ सिक्योरिटी। सो यहाँ पर एक लोकल वाईफाई में हम काम कर रहे हैं और इस रूम के बाहर कोई बंदा बैठा है जो हमारे वाईफाई में घुस जाता है और उसको हैक करके वहाँ से डेटा निकाल लेता है, ऐसा हो सकता है, राइट। लेकिन अगर हम Li-Fi पे काम कर रहे हैं तो Li-Fi जो है वो वॉल के आर पार नहीं जा सकता, मतलब कि जो लाइट होता है वो दीवार के आर पार या दरवाजे के आर पार नहीं जा सकता। सो, वो बंदा जो बाहर बैठा है वो अपने नेटवर्क पे एक्सेस ही नहीं कर पाएगा। सो, कोई भी डेटा वो हमारे नेटवर्क से निकाल नहीं पाएगा। सो, ये बहुत ही बेनिफिट मिलेगा सिक्योरिटी को ध्यान में रखते हुए। तीसरी चीज़ है रेडिएशंस। अगर हम रेडियो सिग्नल्स यूज़ करते हैं डेटा ट्रांसमिट के लिए तो वो ह्यूमन बीइंग के लिए अच्छा नहीं है, ये हम हर रोज़ न्यूज़पेपर्स में या पढ़ते हैं। लेकिन अगर हम उसके जगह पे Li-Fi यूज़ करेंगे सो लाइट्स तो हम सब जानते हैं कि उसमें कोई रेडिएशंस होते नहीं है, सो वो हमें कोई डैमेज नहीं करेगा। सो एक बहुत बड़ा बेनिफिट हो सकता है। और चौथी चीज़ है अंडर वाटर। अंडर वाटर में कोई भी रेडियो सिग्नल्स काम नहीं करते, सो वहाँ पर अगर हम Li-Fi यूज़ करेंगे तो अंडर वाटर भी डेटा ट्रांसमिट हो सकता है। सो ये सारे बेनिफिट्स है Li-Fi के ओवर वाईफाई। सो ये काम कैसे करेगा? क्या हमें हर एक कमरे में एक Li-Fi राउटर लगाना पड़ेगा? सो नहीं, जो हमारे घर की लाइट से वही Li-Fi राउटर का काम करेगी और उसी से हमको डेटा मिलेगा। सो, अगर हमें रात में यूज़ करना है तो क्या करेंगे? सो, उसके लिए कुछ लाइट्स होंगी जिसकी इंटेंसिटी इतनी कम होगी कि हमें वो दिखाई भी नहीं देगी, लेकिन हमारा जो मोबाइल का हाई कैपेसिटी सेंसर होगा वो उसके डेटा रिसीव कर सकता है। सो, वो भी कोई इश्यू नहीं रहेगा। सो, ये काम करेगा कैसे, उसके लिए हम एक छोटा सा experiment करने वाले हैं जहां हम audio सिग्नल्स को कन्वर्ट करेंगे Li-Fi सिग्नल्स में, उसके बाद उसको रिसीव करेंगे एक सोलर सेल से, उसको कन्वर्ट करेंगे audio सिग्नल्स में। बहुत ही सिंपल experiment है। सो चलिए शुरू करते हैं।
Have I lost my mind? Trouble of spending our time. What's already gone, already destroyed in the past. Have I lost sense of time? No rhyme and no rhythm. Can't let go of what was before. Baby, I know your tricks. I know when you're fooling. I know when love's real, and I know when you're fooling. And this is just not. So I think it's my time to go. Baby, I know you know how to be a heartbreaker. You don't know how
I hope Li-Fi के बारे में आपको ये छोटा सा experiment अच्छा लगा होगा। अगर school project के लिए कहीं पे आपको science project के लिए कुछ आप टॉपिक ढूंढ रहे हैं तो ये आप चूज कर सकते हैं, इसको आप अपने science project में ले सकते हैं। अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। ऐसे ही नई वीडियो के साथ फिर मिलेंगे, तब तक के लिए good bye.
to go. Baby, I know You know how to be a heartbreaker. You don't know how.